दोस्तों, चमार जाति का लड़का राका पूरे भारत में छाया हुआ है। भारत ही नहीं बल्कि विदेशों में भी छाया हुआ है। लेकिन कुछ हमारे ही समाज के लोग होते हैं जो तब कुछ नहीं कर रहे होते जब तो अपमान सहते हैं, लेकिन जब उन्हीं लोगों के तमाशा मारने की बारी आती है जब वे खुद को ही बदल लेते हैं। हमारे समाज की बड़ी विडम्बना है कि कुछ लोग होते हैं जब उनको अच्छी पोस्ट मिल जाती है, अच्छा पद मिल जाता है, पैसा आ जाता है, वे अपनी चमार जाति को बदल लेते हैं। राका अपने फैमिली एंथम गाने से फेम में आए और फेम में आने के बाद उन्होंने कहा कि भाई मैं जाति का चमार हूँ, मेरे पास ना कोई ज़मीन है ना कोई जायदाद है। और ये बड़े ही गर्व की बात है। बड़ी दम चाहिए उस बंदे को जिस जाति को हमेशा ये समझा जाता रहा हो को छोटी है, नीचे कुछ नहीं कर सकते। राका भाई ने उन सभी लोगों के तमाचा मारा है। आज पूरी दुनिया उनका दम माननी है। और राका भाई में बहुत ही अच्छी बात लगी मुझे, इतना हिट सॉन्ग देने के बाद, इतने ऊपर आने के बाद तब अपनी जाति को उजागर किया। और ऐसे अमृत मान सिंगर, उनको आप सभी जानते होंगे, उनके पिताजी ने एस सी एस टी के कोटा से नौकरी करी है और ये जट गाने में जट जट बड़ा करता है। और राका की तारीफ़ करना चाहूँगा कि इतना हिट सॉन्ग देने के बाद इनमें, जबकि इनको कोई नहीं जानता था, एक दो आर्टिकल लिखे हुए गूगल पर जिसमें उसको जट बताया गया, लेकिन भाई ने कहा कि भाई मैं चमार हूँ और ये कोई छोटी बात नहीं है। लेकिन कुछ लोग उनसे काफ़ी घृणा कर रहे थे, उन्हें साथ जानते थे कि ये लड़का चमार कम्युनिटी से है, रविदासिया कम्युनिटी से, इसको ऊपर नहीं आने देना चाहिए। तो कुछ लोगों ने उनका काफ़ी विरोध करा, कहने लगे कि भाई दारू वाले गाने गा रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है। तो राका कहते कि भाई गाने जो होते हैं एंटरटेनमेंट तक होते हैं। और राका ने इस बात को, यार राका की यहाँ तारीफ़ करनी चाहिए, उन्होंने कहा कि भाई मेरे सब्सक्राइब घटते हो घटो, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन जो मैं कहना हूँ वो कह रहा हूँ, इतना सिर पे मत चढ़ाओगे यार, उनके लिए आप लड़ो। और राका भाई कह रहे थे कि भाई तुम्हारे घर में गरीबी है उससे लड़ो यार, तुम यहाँ पे इन्हें एक दूसरे के लिए कमेंट में लड़ रहे हो। दोस्तों चमार जाति का लड़का है। उसी तरह गिन्नी माही, गिन्नी माही अपने डेंजर चमार गाने से हिट हुई थी और मीडिया वालों ने इतने सवाल पूछे इस शब्द को लेकर के भाई तुमने ये क्यों गया, ये क्यों गया, ऐसे ही क्यों गया। भाई उसने जवाब दिया कि भाई मैं जब स्कूल में पढ़ती थी तो मेरी क्लासमेट ने पूछा भाई तुम कौन सी जाति से हो, मैं तो गिन्नी माही कहती है मैंने जवाब दिया एस सी एस, लेकिन उसने कहा उसमें तो बहुत सारी जाति होती है, आप कौन सी जाति से हो। तो गिन्नी माही ने कहा था चमार। तो गिन्नी माही का ये जवाब सुनकर वो कहने लगी भाई ये तो बड़े ख़तरनाक होते हैं चमार, तो भाई वो अपमान के तरीके से कहा था उनको चमार से ख़तरा होता है। लेकिन गिन्नी माही ने उसको पावर बनाया और उसका जवाब डेंजर चमार गाने से दिया, जो भी पचास मिलियन से ज़्यादा व्यू है यूट्यूब पर। लेकिन मीडिया वालों ने इतना पूछ पूछ कर उसको ऐसा फील कराया गया कि यार तुम इस शब्द पे इतना घमंड कैसे कर सकते हो, ये तो शब्द गाली है।
गिन्नी माही ने इस जवाब दिया, भाई जैसे चाम में से मांस ऐसे रक्त, जो पूरा शरीर बना हुआ है वो हड्डी मांस चमड़ रक्त से बना हुआ है और उसी को चमार कहा गया है। पूरी दुनिया को चमार कहती है यहाँ पर गिन्नी माही। लेकिन ये लोग जट जट करने वालों को कभी नहीं पूछेंगे कि आप इतना नाम क्यों लेते हो, इनमें इतनी हिम्मत नहीं है। लेकिन ये गिन्नी माही ने जब चमार गाया था तो उसको मीडिया वालों ने दुनिया भर के सवाल करे, भाई ये क्यों गया, भाई वो गाना है यार, उसको गाने की तरह एंजॉय करो। आप भी यही पूछे जा रहे हो ये क्यों गाया, एक हज़ार इंटरव्यू में सबसे यही पूछा पूछ रहे हैं कि ये क्यों गाया भाई। भाई गाना है वो अपनी कम्युनिटी से है। अब हर सॉन्ग में इनके जट, अभी सुनिंदर शर्मा का गाना आया था, जिधर भी देखे जट दिखता, भाई जट कोई यार छलावा है, भूत प्रेत है क्या, या फिर हवा है, या कीड़े मकोड़े है कि जिधर भी देख रहे हो उधर ही जट दिख रहे है क्या भाई, ये तो बताओ। लेकिन कोई नहीं पूछेगा भाई जट कहाँ दूसरे। अब हमने गा देना जिधर भी देखे चमार दिख दे, तो मीडिया वाले साले पूछने लग जाएगा भाई। बल्कि ये हकीकत है, जिधर भी देखोगे चमार दिखेगा, चाम दिखेगा, मांस दिखेगा, ये फिट बैठता है। लेकिन जिधर भी देख रहे जट दिखता है, जट औंधे है, जट ये कर दोगे, जट नए कुर्ते सिवाय है। भाई यार कुछ बिना मतलब के ही फॉर्म में हो यार, कुछ शब्द का चयन सोच समझ के करा करो, बेमतलब के हर चीज़ में घुसेड़ देते हो। लेकिन उनसे कोई नहीं पूछेगा। हमारे समाज के जो एक दो गाने हैं उनको हिट हो जाते हैं तो इनकी जर्नल शुरू हो जाती है। तो दोस्तों अपने समाज के जितने भी सिंगर हैं, मैं इस चैनल पर सभी के खोज खोज कर लाने वाला हूँ वीडियो, तो प्लीज़ चैनल को सपोर्ट ज़रूर करिए और हमारे साथ बने रहिए। तो राका भाई का चैनल जाओ और सपोर्ट करो, सब्सक्राइब करो, लाइक शेयर कमेंट करके ज़रूर आओ।